जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से इस नए वीडियो में। दोस्तों, अभी 31 जुलाई 2023 नज़दीक आ रहा है और बहुत सारे सैनिक हैं या पूर्व सैनिक हैं, वो अपना ITR भरने के लिए सोच रहे होंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि जो ITR रिटर्न है उससे संबंधित कौन कौन सी चीज़ें हैं जो आप ITR को इफेक्ट डालती हैं और हाल ही में जो गवर्नमेंट ने जो न्यू रिजीम को इम्प्लीमेंट किया है, जो सैनिकों के ऊपर उसका क्या असर पड़ेगा। तो दोस्तों, जैसे ही हम ITR की बात करते हैं, कंफ्यूजन आने लग जाता है। बहुत सारे जो लोग हैं इसके बारे में ज़्यादा अवेयर नहीं है, इस वजह से क्या है कि वो उस चीज़ को देखते ही नहीं है। बट आज की इस वीडियो में हम बहुत ही सरल भाषा में केवल उन महत्वपूर्ण बातों को समझेंगे जो कि इफेक्ट डालती है। दोस्तों, सैनिकों से जुड़ी सारी खबरों को जानने के लिए सब्सक्राइब का बटन दबाएं और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का बटन दबाएं ताकि सारी जानकारी आप तक पहुंचे सबसे पहले। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों, सबसे पहले बात आती है कि जो ज़्यादातर जो लोग सेना के अंदर ITR भरवाते हैं वो या तो सीए से भरवाते हैं, या बहुत ही जो प्रोफेशनल होते हैं भरने के उनसे भरवाते हैं। बहुत कम लोग ऐसे हैं कि जो खुद अपनी ITR को फाइल करते हैं। हालांकि ITR जो डिपार्टमेंट है उसने ITR को भरना काफ़ी आसान कर दिया, ऑटोमेटिकली सारी जो डिटेल्स हैं वो भरी हुई आती हैं, आपको सिर्फ उसमें देख के सबमिट करना है। अभी बात आती है कि जो भी सैनिक रिटायर हो जाते हैं या पेंशन आ जाते हैं, उनके बाद जो उनकी सैलरी है वो पेंशन में बदली हो जाती है और जो पेंशन है इतनी कम हो जाती है कि वो बहुत ज़्यादा अमाउंट नहीं बनता। इस, इसकी वजह से काफ़ी सैनिक ITR भरना बंद कर देते हैं। तो अभी सवाल उठता है कि क्या जो पूर्व सैनिक हैं जिनकी जो पेंशन है टोटल साल की पेंशन चार लाख या पाँच लाख से कम है, उनको ITR भरना चाहिए या नहीं भरना चाहिए? तो दोस्तों, मेरे हिसाब से उनको ITR ज़रूर भरना चाहिए, क्योंकि वैसे भी उनका कुछ पैसा उनको भरना नहीं पड़ेगा ITR के अंदर। और ITR आप फाइल करेंगे तो उससे आपको फ़ायदा होगा कि कल को आप कोई भी लोन लेने जाते हैं, चाहे वह होम लोन हो, कार लोन हो या अन्य किसी प्रकार का कोई भी फाइनेंसिंग करवाने जाते हैं, तो वहाँ पर आपका जो पिछले दो वर्षों का ITR रिटर्न मांगा जाता है। तो इस अगर आपके पास वो नहीं होगा तो आपको उसमें प्रॉब्लम आएगी। तो इस वजह से आपको पेंशन आने के बाद भी जो ITR रिटर्न है वो भरना चाहिए। दोस्तों, अभी बात करते हैं ओल्ड टैक्स रिजीम और न्यू रिजीम की। जैसा कि आप जानते हैं, हाल ही में गवर्नमेंट ने एक न्यू टैक्स रिजीम को इंट्रोड्यूस किया है और उसमें कुछ एक एग्जाम्पशंस दिए हैं और ऐसा लगता है कि आने वाले टाइम में जो ओल्ड टैक्स रिजीम है उसको पूर्णतः बंद करके न्यू टैक्स रिजीम को ही चालू रखा जाएगा। लेकिन जब तक ये दोनों चालू हैं तब तक हम इस पर डिस्कस कर सकते हैं कि कौन सी जो ओल्ड टैक्स रिजीम है वो किस सैनिक के लिए वो फ़ायदेमंद है। दोस्तों, सबसे पहले आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं कि जो ये जो दोनों टैक्स रिजीम हैं तो इनमें से आप किसी भी समय कोई सी भी टैक्स रिजीम को चुन सकते हो। ऐसा आप कर सकते हो कि इस साल आपने ओल्ड टैक्स रिजीम से अपना ITR भरा और नेक्स्ट ईयर आप न्यू टैक्स रिजीम से ITR भरोगे, उसके बाद फिर अगेन आप ओल्ड टैक्स रिजीम से। जो सैलरीड लोग हैं उनके लिए किसी प्रकार का कोई कंपल्सन नहीं है, वो जब चाहें अपनी मर्जी के अनुसार या अपने फ़ायदे के अनुसार ओल्ड टैक्स रिजीम या न्यू टैक्स रिजीम में से किसी को भी चुन सकते हैं। दोस्तों, अभी बात कर लेते हैं कि मेनली देख लेते हैं कि जो पुरानी टैक्स रिजीम में जो स्लैब थे और नई टैक्स रिजीम में जो स्लैब है उनमें क्या डिफरेंस है। तो इसको एक बार हम नॉर्मली वैसे देख लेते हैं। तो ओल्ड टैक्स रिजीम में जो स्लैब है वो जीरो से लेकर 2.5 लैक्स तक का जो टैक्स था वो जीरो परसेंट था। उसके बाद में 2.5 लाख से 5 लाख का वो भी जीरो परसेंट, तो 5 लाख तक आपको किसी प्रकार की कोई टैक्स देने की आवश्यकता नहीं थी।
आ, लेकिन अगर आपकी जो आय है वो पाँच लाख से ऊपर निकलती है तब आपको ढाई से पाँच लाख की जो आय है उसके ऊपर पाँच परसेंट देना पड़ेगा और पाँच लाख से ऊपर जितनी निकली है उसके ऊपर आपको फिर बीस परसेंट देना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे आपकी जो आय है, सैलरी है वो आठ लाख रुपए है, तो आठ लाख रुपए में आपको ढाई से लेकर के पाँच लाख रुपए पर तो पाँच परसेंट का जो टैक्स देना पड़ेगा और पाँच लाख से लेकर के आठ लाख यानी कि तीन लाख रुपए जो बचते हैं उन पर आपको बीस परसेंट का टैक्स देना पड़ेगा। तो इस प्रकार से कैलकुलेशन होती। इसके बाद में पाँच से लेकर के दस लाख के ऊपर ट्वेंटी परसेंट का टैक्स था और अबाउट टेन लाख तीस परसेंट का टैक्स था। यहाँ पर एक और एग्जांपल से समझते हैं कि मान लीजिए आपकी जो सैलरी है बारह लाख थी, तो बारह लाख में से आपका जो ढाई से पाँच लाख के ऊपर पाँच परसेंट टैक्स लगेगा, पाँच से दस लाख के ऊपर आपका बीस परसेंट टैक्स लगेगा और दस से लेकर के बारह लाख यानी कि दो लाख के ऊपर आपका तीस परसेंट का टैक्स लगेगा। तो इस टाइप से इसका टैक्स का कैलकुलेशन होता है। तो सेम इसी तरह की चीज़ आपकी न्यू टैक्स रिजीम में है। जीरो से तीन लाख के ऊपर जीरो टैक्स है, तीन से छः के ऊपर जीरो टैक्स है और अगर आपकी जो आय है वो छः लाख से ज़्यादा है, सपोज आपकी जो आय है वो आठ लाख है, तो आपको तीन से छः वाला जो स्लैब है उस पर पाँच परसेंट का देना पड़ेगा और छः से आठ लाख वाला जो स्लैब है उस पर दस परसेंट का देना पड़ेगा। तो यहाँ पर ये डिफरेंस है। इसके बाद में अगर आपकी जो आय है छः से नौ लाख के ब्रैकेट में है लेकिन सात लाख से कम है तब आपके ऊपर कोई टैक्स नहीं लगेगा। जी हाँ, इसमें बिल्कुल सात लाख तक की आय वालों के लिए बिल्कुल जो है टैक्स में छूट है। इसके बाद अगर आपका छः से नौ लाख का ब्रैकेट है लेकिन आपकी जो आय है वो सात लाख से अधिक है तब आपके ऊपर टेन परसेंट का टैक्स लगेगा। नौ से बारह लाख के ऊपर पंद्रह परसेंट का, बारह से पंद्रह लाख पे बीस परसेंट का और अबव पंद्रह लाख के ऊपर तीस परसेंट का। तो इसमें भी आपका जो जो स्लैब बनता है उसी हिसाब से आपकी कटौती होगी। ऐसा नहीं है कि पंद्रह लाख के ऊपर आपका अगर सोलह लाख रुपए हुए तो सोलह लाख का तीस परसेंट कटेगा, ऐसा इसमें नहीं है। तो ये थे टैक्स स्लैब, उम्मीद है कि आपको समझ में आए होंगे। इसके बाद बात करें कि जो न्यू वाला टैक्स रिजीम है वो किन लोगों के लिए सही है। तो न्यू वाला जो टैक्स रिजीम है वो उन लोगों के लिए सही है जिनकी जो आय है वो साढ़े सात लाख रुपए या उसके आसपास है और अगर उससे कम है तो उनको कुछ भी नहीं भरना पड़ेगा। और इनमें बहुत सारे ऐसे भी लोग हो सकते हैं कि जो पेंशन आए और जिनकी पेंशन है वो पाँच लाख या चार लाख के आसपास बन रही है, तो वो सभी न्यू टैक्स रिजीम को भर सकते हैं जब तक कि उनका कोई नया जॉब नहीं लगता और उनकी जो सैलरी है वो और आज ज़्यादा नहीं बढ़ती है, जो टोटल उनकी सैलरी है वो ज़्यादा नहीं बढ़ती, तो वो इसको न्यू टैक्स रिजीम को चुन सकते हैं। या फिर जो नए सैनिक हैं जो अभी अभी सेना में भर्ती हुए हैं और उनको जो सैलरी उनकी कम है, तो वो लोग भी न्यू टैक्स रिजीम को चुन सकते हैं जिनकी सैलरी साढ़े सात लाख या उसके आसपास भी है। सपोज करिए अगर थोड़ी ज़्यादा भी है तो भी उनके बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। साढ़े सात की लाख की बजाय सपोज करिए सात लाख सत्तर हज़ार अस्सी हज़ार है तो भी वो इस न्यू टैक्स रिजीम को चुन सकते हैं, उनको फ़ायदा ही होगा। दूसरा, वो लोग इसको चुन सकते हैं जिनका जो अभी इन्वेस्टमेंट जीरो है। जैसे कि बहुत सारे लोग हैं जिनका ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं होता, जैसे उन्होंने होम लोन नहीं लिया हुआ था और उनके बाकी के इन्वेस्टमेंट हैं जैसे म्यूचुअल फंड में या इंश्योरेंस के अंदर या सुकन्या समृद्धि या पीपीएफ के अंदर, तो इस टाइप के इन्वेस्टमेंट हैं वो आपके टैक्स को बचाते हैं। आप जब भी आपको टैक्स इनकम टैक्स फिल करते हो तो ये डिटेल जब आप उसमें डाल देते हो तो आपका टैक्स कम लगता है। तो जिन लोगों के इस प्रकार के कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं है वो न्यू वाली टैक्स रिजीम को चुन सकते हैं, उसको इसमें बेनिफिट होगा। दोस्तों अभी देखते हैं कि जो ओल्ड टैक्स रिजीम है वो किन लोगों के लिए सही है। तो ओल्ड टैक्स रिजीम एक तो जो सर्विंग लोग हैं और जिनकी सर्विस हो चुकी है अच्छी खासी, उन लोगों के लिए जो पुरानी वाली जो टैक्स रिजीम है वो अच्छी है। उसके अच्छे होने का एक मेन रीज़न ये है कि जो इसमें जो अपने सर्विंग लोगों को जो अलाउंसेज मिलते हैं उनमें बहुत सारे अलाउंसेज, लगभग 30 के करीब अलाउंसेज हैं, वो टैक्स फ्री हैं। आगे की स्लाइड में हम देखेंगे वो कौन कौन से हैं, कुछ एक मेन अलाउंस देखेंगे। तो उनकी जो सैलरी है उसका एक मेजर जो पार्ट है वो अलाउंसेज का है और अलाउंसेज का जो बेनिफिट है ये नई वाली टैक्स रिजीम में नहीं दिया है, इसका बेनिफिट आप पुरानी वाली में ले सकते हैं। तो जिनकी सैलरी अच्छी खासी बन रही है, मतलब आठ नौ दस लाख के करीब बन रही है, उनको बहुत सारे अलाउंसेज मिल रहे हैं, उनके लिए ये जो पुराने वाला टैक्स रिजीम है ये सही है। तो इसी रिजीम से आपको टैक्स को भरें। दूसरा, जिन लोगों के जैसे मैंने बताया इन्वेस्टमेंट है, जिन्होंने होम लोन ले रखा है या सुकन्या समृद्धि में इन्वेस्टमेंट करते हैं, पीपीएफ के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हैं, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करते हैं या और ऐसी बहुत सारी योजनाएं हैं जिनमें टैक्स बेनिफिट मिलता है, अगर आपका इन्वेस्टमेंट उन सारी योजनाओं में है तो भी आपके लिए जो ओल्ड टैक्स रिजीम है वो अच्छी है टैक्स भरने के हिसाब से। दोस्तों अभी देखते हैं कि वो कौन कौन से एग्जेम्प्टेड अलाउंस है। तो वैसे तो एक लंबी लिस्ट है, बहुत सारे हैं, लेकिन जो मेन मेन अलाउंस है वो मैंने इधर बताया है। तो जो भी गैलेंट्री अवार्ड है वो सभी एग्जेम्प्टेड हैं इनकम टैक्स है। इसके बाद entertainment allowance, LTC, foreign allowance, BCA, Siachen allowance, Myanmar allowance, HRA और एचआरआर यानी हाउस रेंटल अलाउंस और हाउस रेंटल रिम्बर्समेंट, ये दोनों भी एग्जेम्प्टेड हैं। इसके बाद सीए या हॉस्टल सब्सिडी, जो फील्ड एरिया अलाउंस हैं, S C A, C F A A, C M F A A, ये सारे एग्जेम्प्टेड हैं। S C C I A exempted है। I L T के जो अलाउंस हैं, H A U C A, H A F A, ये दो सारे एग्जेम्प्टेड हैं। यूनिफॉर्म अलाउंस एग्जेम्प्टेड है, किट मेंटेनेंस अलाउंस ये भी एग्जेम्प्टेड है। तो इस प्रकार से बहुत सारे अलाउंस हैं जो एग्जेम्प्टेड है। तो ये थे, दोनों में ये फ़र्क था। उम्मीद है कि आपको पता लग गया होगा कि जो किस टाइप के जो आपकी सैलरी है या किस टाइप आपकी जो अलाउंसेज हैं उनमें किस टाइप से आप इनकम टैक्स रिटर्न है ये फाइल करना चाहिए। दोस्तों उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और बने रहें मेरे साथ इसी प्रकार के इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए। वीडियो बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद।